नमस्कार दोस्तो अब ही फार्म में आपका स्वागत है दोस्तो आप मेंसे बहुत सारे जो फार्मर्स हैं जिनके यहां घास की अबिलीटी कम है या फिर हड़े पत्ते नहीं मिलते हैं वो लोग कहते हैं कि सर साइलेज का इस्तमाल कर सकते हैं क्या कहां मिलेगी क्या कीमत है य सबसे पहले मैं बता दूँ कि बकडी पालन कोई रॉकेट साइन्स वाला काम तो है नहीं ठीक है और साइलेज भी कोई खड़ार चीज नहीं यह बहुत अच्छी चीज़े हैं यह विदेश में काफी ज्यादा मात्रा में इस्तमाल होते हैं बट इंडिया में ऐसा बहुत कमी भी लोग है या फिर बहुत ऐसा कमी फार्मर है नहीं जो एक्चुल में पर तरीके से साइलेज बनाना जानते हैं तो आपको तो पता नहीं कि साइलेज होता कैसा है या पि कैसा दिखता है तो कोई भी कुछ भी उठा कर आप आपको अपना बकडी पालन स्टार्ट कर देग बता दें कि साइलेज के चक्कर में स्टार्टिंग में ना पड़े घास हडा पत्ता बिचाली चोकर भुस्सी दाना और साथ में अगर आपको मिलता है तो आप बैलेंस फीड बकडियों के लिए इसी से आपकी बकडी फाम और आपकी बकडिया काफी स्वस्थ और हेल्थी रह रह wod deeply तो अगरा आपको मन्हें साइलेज खिलानें का साइलेज लाने का आपको कहीं विश्वास है कि वह सज सही से बनाता है या देता है तो आप लेकाये कोई दिक्क्क्त नी मट Rings buscarकिन बसंदब्र फिलाल नहीं ए जयुक्मक्यिंकि इंडिया में अभी तक साइलेज ऐसा क कोई है नहीं जो प्रोपर तरीके से बनाता है हमने भी देखा है तो सालेज का चक्कर में ना पड़े वर्ना आपका बहुत सारा पैसा वर टाइम बेस्ट होगा तो आप सही फीड और घास विचाली और हड़े पत्ते का व्यवस्ता कीजिए और बकडी फार्म को स्टार्ट की को घड़े तो हुज पिर्एडीज बेस्टार्ट कीजशम हुड़े आपकता हुड़े गill हमने प göz overthr stamping पीजशम हमने आपकापाशिंग